बिग बॉंस का सोल्वर सीजन हालभी में शुरू हुआ है जो आते ही खुब जाया हुआ है कंटेस्टेंट्स के बीच लडाईयां तो देखने को मिल ही रही है साथ ही दो लोगों के बीच नस्दिया भी खुब बढ़ती नसर आ रही है और ये दो लोग हैं इमली फेम सुंबल तौकेर खांग और एक्टर शालीन भनोट जिहां 13 साल की सुंबल तौकेर बिग बॉंस 16 के सबसे मजबूत कंटेस्टेंट्स में से एक मानी जा रही है वो अपने स्रॉंग व्यूस रख रही है और इसलिए फांस उन्हें खुब पसंद भी कर रही है हालाकि इसे भी शालीन भनोट के साथ वो काफी क्लोस भी दिखाई दे रही है बीती एपिसोड में दोनों के बीच काफी निजदी क्यां देखने को मिली थी कभी दोनों एक दूसरे को हग करते नज़र आए तो कभी सुम्बल शालीन को उठाती नज़र आए इतना ही नहीं शालीन ने सुम्बल को मजाग में स्विविंग पूल में भी फेक दिया हाना कि सुम्बुल और शालीन की नजदिकियां फांस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे हैं फांस का कहना है कि दोनों का 20 साल का अंतर हैं दोनों की नजदिकियों को देख फांस मांग कर रहे हैं कि शो में अब फहमान खान को बुराया था बता दे कि फेहमान खान को इमली शो में सुंबुर के साथ देखा गया था उन्होंने आरिन कत्रेदार निभाया था और शो में उनके ऑन स्क्रीन जोड़ी कवफी पसंद की गई थी इतना ही नहीं आफ स्क्रीन भी दोनों के अफेर की जर्चाएं खूब चल रही थी ऐसे में अब जनता शो में फेहमान की एंट्री की मांग कर रहे हैं बता दे कि ऐसी खबरे थी कि फेहमान को बिगबांस 16 के लिए अप्रोच किया गया है हालांकि एकर ने शो में आने से इंकार कर दिया लेकिन अब जिस तरह से फैंस फैमान को लाने के मांग कर रहे हैं उसे देखते हुए उमीद की जा रही है कि फैमान शो में वाइल कार्ब कंटेस्न के तौर पर नजर आ सकते हैं या फिर हो सकता है कि फैमान उस वक्षो में बतार गैस बनकर नजराएं जो फैमिली राउंड होता है और कंटेस्न के करीबी लोग शो में एंट्री करते हैं वहीं जिस तरह से फैमान की एंट्री की मान कर रहे हैं उसे देखते हुए हो सकता है कि मेकर्स आने वाले दिदों में कोई बड़ा फैसला ले ले साफ है कि अगर फहमान शो में आए तो घर का महाल काफी करमा सकता है फहमान की एंट्री सुंबूर और शालीन की क्लोसनेस को भी दूर कर सकते है जो फ्रैंस भी चाते है हाला कि बाकर फहमान आने वाले दिदों में शो में नजर आते हैं या नहीं ये तो फिल्हान साफ नहीं है लेकिन फहमान का बिग बॉंस के घर में आना शो को और ज़्यादा एंटिटेनिंग जरूर बना सकता है